गुड मॉर्निंग माईडियर इस्टुएंट्स माइनम जी रहमान वेलकम टू इकोमर जोन इकोमर जोन में आपका स्वागत है आप इकोमर जोन चैनल में जाएए प्लेलिस्ट में है वहां बहुत सरे सब्जेट का उसमें आप प्लेलिस्ट के मादियाम से देख सकते हैं के लिए इसका किताब का नाम है ये बुक का नाम है फर्स्ट प्लाइट क्लास 10 के लिए एंसी आर्टी जसी आर्टी ये सभी बुक में वही है चप्टर पाला ये चप्टर वन है इसका नाम है एलेटर टू गॉड यानि हिंदी पता चलता है एक चिठी जो है भगवान को ल याद रखेगा ये मैक्सिकन नोबलिस्ट है पोएट है जनलिस्ट है he was born on 17th November 1895 and died 10th December 1966 मैक्सिको मैक्सिको जानते हैं अमरीका तरफ का एक अमरीकन कंट्रीज है इस तरह से आप देखते हैं कि इसके जो कारेक्टर है इस चप्टर में मैं थ्वाशा कारेक्टर बता दता ठीक है याद रखेगा मैं इस चप्टर को लाइन में लाइन पढ़ाऊंगा थोड़ी दिर में ठीक है लेंचो एक जो फार्मर है फार्मर को हम पीजेंट भी बोलते है छोटे क्रिशक एक पोस्टमास्टर है जो बहुत बड़ा रोल प्ले किया है और कलक्स भी है और अदर स्टाप्स है अब देखे इसमें क्या कहानी है कहानी तो मैं बताऊंगा ही लेकिन जो मैं दो तिन चीन लिखा हूं उसको मैं बता रहा हूं थीम क्या है the poet highlights you know a poet that is called यह आपका nobelist है यहाँ पर poet का मतलब यहाँ होगा nobelist you know the nobelist इसको हटा देंगे तो यहाँ हो जागा nobelist okay nobelist highlights immense power in man's innocent faith in God it teaches us that if man has childlike faith in God he can fulfill anything considered impossible कहने का मतलब हुआ कि अगर आपको भगवान पर असीम भगवान पर आपको बहुत ज़्यादा असीम विश्वास है तो कुछ भी संभाव हो सकता है इस दुनिया में याद रखेगा ठीक है इसका moral क्या है बच्चे देखेंगे यहाँ पर moral जो कहनी का एक moral story क्या है the moral of the story a letter to God is that extreme faith in God Almighty can give you a ray of hope even in the darkest time कहने का मतलब हुआ बिसम से बिसम परस्थिती में भी अगर आपको यकीन है उमीद है भगवान अल्ला परमेश्वर से तो याद रखेगा वो directly या indirectly आपको help करते हैं ओके तो इस तरह से आपने देखा यह आपका a letter to God है इसमें कहानी क्या है एक किसान का है उसका फसल पूरा तरह से बरबाद हो जाता है और decide करता है कि मैं एक letter लिखूंगा ताकि हमारा जो बच्चे है परिवार है भूखे ना मरे उसके पर लेटर लिखता है तो वो 100 पेसोज डिबांड करता है लेकिन unfortunately उसको 70 मिलता है 30 नहीं मिलता है तो वो जो post इनकली यही होता है कि वो उनलूपर blame करते हैं कि वो लोग मतलब गलत थे जबकि सचा यह है कि postmaster और जिदरे भी उनके group staff है वो लोग सभी मिलकर क्या करते हैं 70 पैसोज उपाई करते हैं मने collect करके देते हैं और इस तरह से उनलोग को ही जूठा यानि कर्प्ट बना देता है आईए हम आपको अब लिये चलते हैं सिधे line by line story में ओके तो मैं बता रहा था कि जैसे यह आपका first flight book से लिया गया है जो textbook in English for class 10 यह आपका NCRT का है जो CRT में चलता है कोई दिकत नहीं है तो इसी का मैं line by line पढ़ा रहा हूँ देखिए यह आपका a letter to God लिया गया है a letter to God य यहाँ पर बताये गया है before you read यहाँ पर क्या है they say faith can move mountains but what should we put our faith in this is the question this story delicately poses you know Lencho is a farmer who writes a letter to God when his crops are ruined asking for a hundred pesos does Lencho later reach God does God send him the money think what your answers to these questions would be and guess how the story continues before you begin to read it इसका मतलब यह हुआ यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि यह जो a story मैं आपको बताये गया है क्या इस तरह से कभी ऐसा हुआ है कि कोई आदमी जो है कुछ problem होता है तो letter जो है God को लिखता है और ओ कुछ फसल उसका बरबाद हो जाता है घर हो अगर कुछी बरबाद हो इसा रियल वर्ल्ड में नहीं होता है यह वैसे लोग करते हैं जो illiterate रहते हैं या अनपड होते हैं तो इसमें आपको दिखाए गया तो क्या आप कभी जिन्दगी में जो है confirm है कोई आपके घर में post office दोवारा आता होगा कोई डाकी आपके पहुंचाते होंगे चिठी ले पर आपका first जो आपका देखेंगे यह story है the house the only one in the entire valley sat on the crest of a low hill इसका मतलब हुआ किसी पहाड़ी के नीचे जो हील के नीचे जो है एक घर है बिलकूल नीचे नीचे जो होता है ना हील का नीचला वाला जो पाथ उसमें घर बना हुआ है from this height one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flower that always promised you know a good harvest ठीक है अब वहाँ से नदी है और कुछ पके वएगरा धान के खेत वएगरा है जिसमें देख सकते हैं और चारो तरब फुल फुल वारी लगा हुआ है और एक आदमी जो है उमीद कर रहा है कि इस साल बहुत अच्छा से क्या होगा खेती हो दा अर्थ नीडेड वाजे डाउन पोर और एट लिस्ट एस सुवर डाउन पोर का मतलब होता है यहां हलकी हलकी बारिश होगी और कम से कम फुहारा जी से बारिश होगी थुरू और दा मॉर्निंग लेंचो हू नियू हीज फिल इंटिमेटली हैड डन नथिंग एल्स बड सीधा एसकाई टूर्स दा नॉर्थ इस्ट ओके तो ओ देख रहे थे नॉर्थ इस्ट के तरब से कि कम से कम इस साल जो है अच्छी बारिश होगी और मेरा जो है फसल बहुत अच्छा होगा नाउ वी वर रियली गूइंग टू गेट सम वाटर ओमैन ठीक है ओ अपने मैडम से बात ही कर रहे थे मतलब लेंचो जो एक किसान है पिजेंट हो मैडम से बात कर रहे थे कि हम लोग इस साल थोड़ा सा अगर बारिश हो जाती है तो अच्छा होगा दा ओमैन हूँ आज प्रिपरिंग सपर सपर का मतलब यहां पर भोजन होगा सपर का मतलब क्या होगा भो का था वर working in the field जो अब ये देखिए अब ये दिन का चुकी समय है रात का समय हो नहीं था वो दिन का समय है वो खाना बना रहे थे और उसके बच्चे जो है काम कर रहे थे केत में उसमें दो बेटे थे ते काम कर रहा था और कुछ बच्चे खेल रहे थे घर के सामने ठीक है अब देखिए नेस्ट में क्या है नेस्ट पाराग्राफ आपको बोलते हैं यहाँ पर देखे लेंचो हैड प्रिडिक्टेड बिग ड्रोप्स अफ रेन बिगें टू फॉल मतलब उनको ऐसा प्रिडिक्ट का मतलब होता है कि कोई चीज के भवविस्वानी करना ओके प्रिडिक्शन करना कोई चीज के भवव अप्रोचिंग और नॉर्थ इस से बहुत मतलब जो हुज माउंटेंस अप क्लाउट बड़े बड़े जो बादल जो है दिखाए दे रहे थे ऐसा लग रहा था वो मेरे नजदीकार है या उसके नजदीकार है पहाड के नजदीकार है दा एर वाच फ्रेश एंड श्वीट और एर कैसा था फ्रेश था और श्वीट था दा मैन यहां पर देखेंगे दा मैन वेंट आउट फोर नो अदर रीजन दैन तो है दा प्लेजर ओफ फिलिंग दा रेन ओन इस बोड़े ठीक है इस तरह से देख सकते हैं कि उसके बोड़े में मतलब उसको अच्छा लग रहा था एंड वेन ही रिटर्ण ही एक्सक्लेम वह जब लटा तो बहुत अच्छा से एक्सक्लेम किया खुशिक साथ मलब जवाय किया दे अरंट रेंड्रोप्स फॉलिंग फ्रॉम दा स्काई और वे दीज आरंड यूनो मलब यह जो है रेंड्रोप्स नहीं है जो स्काई से ग जो बड़े ड्रोप है वो लग रहे हैं दस मने के सिक्के हैं और जो छोटे हैं वो पांच के सिक्के जीसा लग रहे है ठीक है विद दा विद ऑस स्टिसफाइड एक्सप्रेशन ही रिगाडिर दा फिल्ड ओफ राइप कोर्न विट इट्स फ्लावर ठीक है उसको लगा कि यह जो है राइप कोर्न विद इट्स फ्लावर फ्लावर उसमें हैं ड्रैप्ट इन एक कर्टेन ओफ रेंड ठीक है ड्रैप्ट मतलब यहां पर मिनिंग दिया हुआ है कबर्ड विद क्लोथ ठीक है क्लोथ मतलब ऐसा लग रहा है कि जिसे वो पूरा जो कर्टेन का मतलब हो जया है और जा के अच्झे और क्या हो गया अचानक एंगर फेरी लार्स हैले स्टॉन फेंग Ces ऐले स्टॉन जो होता है अपकोला विरिष्टि आचानक विरिष्टि होने लगी handlar दिज्ध तूली डीडे रिजेंबल का मुन होता है उसके जैसा दिखा देन रिजेंबल निव silver coin की जिसा दिकाए देन लगा the boys exposing themselves to the rain और बच्चे जो है मतलब उमीद कर रहे थे कि अच्छा rain हो ran out to collect the frozen poles ठीक है ना और आप जानते होंगे कभी गाओं में ऐसा भी हुआ है जब बारिस होती है ना तो जो गिरती है hail stones तो उसको बहुत सारे बच्चे जो है पॉल्स मने मोती समझ के क्या समझते हैं जाते हैं collect करते हैं और खाते हैं it is really getting bad now लेकिन अब जो है बुरा हो रहा था exclaim the man man मतलब क्या होगा वहाँ पर ओ किसान ओ किसान ने बोला कि ये तो बहुत बुरा हो रहा है I hope it passes quickly मुझे उमीद था कि ये बहुत जल्दी चला जाएगा it मतलब क्या hail stone बहुत जल्दी चला जाएगा it did not pass quickly लेकिन ये तो बहुत जल्दी गया नहीं for an hour the hail rain on the house और एक घंटे से एक घंटे से जो उला बिरिष्टी है ओ लगतार हो रही है the garden, the hillside, the cornfield on the whole valley और चारो तरफ बहली में समझे ये तो उला बिरिष्टी हो रही है the field was white as if covered with salt फिल्ड जो है पूरा वाइट हो गया अय जीप का मनला होता है ماनो मानो कैसा हो रहा हो ये मानो लग रहा हो पूरा नमक हो गया अब नमक जानते होंगे जनरली सफ़ेद होता है नमक की तरह है बिलकुल सफ़ेद हो गया नोटे लप रिमेंद ओन दा ट्रीज एक भी पेड में जो पते बचे नहीं सब जट गए the corn wash totally destroyed और जो भी फसल थे वो पूरी तरह से क्या हो गया destroyed मनें बर्बाद हो गया the flowers were gone from the plants और जो फूल थे और जो plant थे तो plants से flowers क्या हो गए अलग हो गये तूट गये क्यों तूट गये आपको मैं बता रहा हूँ जब ओला बिरिष्टी होता है ना तो आप भी जब कभी गाव में देखते होंगे तो ओला बिरिष्टी होता है तो आपके छट जो है बहुत सरे leakage करने लगते हैं तूट जाते हैं उसके खपड़ा वगर यह जो भी सिटा वगर रहता है तूट जात आत्मा को बहुत चोट पहुँची होएं दा स्टोर्म हैट पास्ट जब स्टोर्म गुजर गई ही स्टोरी इन दा मिडिल ओब दा फिल एंड सेट टू हिस सन ओ मतलब उठा और उसमें से मतलब बच्चों से कहा ओ अपने बेटे से कहा ए प्लेग ओप लोकट्स उड्ड है क्या बोल रहा है कि देखिए ए प्लेग ओप लोकट्स लोकट्स का मतलब बता है टीडी आ जो चोटे चोटे टीडी होते है न डेसे अभी आपको मैं बता रहा हूँ पाकिस्तान से बहुत सरे लोकट्स जो है इंडियम आ चुके हैं और वो पूरे फसल को बरबाद करते हैं एक बार जब वो आते हैं कोई फसल में तो कन्फर्म है कि लाख दो लाख एक बार आते हैं और वो पूरे फसल को बरबाद कर देते हैं तो लैंचो यहां कर रहे हैं कि इससे तो कम से कम अच्छा होता है कि लोकट्स और मतलब बहुत सरे मतलब जूंड आते हैं लोकट्स के ठीक है, तो उसमें क्या होता है, वो लोग थोड़ा बहुत छोड़ दते हैं, लेकिन इसमें यह जो hell stones है, यह एक भी नहीं छोड़ा है, यानि बहुत ही दुख की बात है, his corn field was totally destroyed, वो पूरा तरह से बरबाद हो गया था, यहाँ पर next में है, आप देखेंगे next page number 5 में, the hell has left nothing, जो ओला विरिष्टी है, वो एक भी ची नहीं छोड़ा, जो भी फिल्ल में था, जो फसल था, वो पक गया था, उसको पूरा जार दिया, बरबाद कर दिया, बहा कर ले गया, this year we will have no corn, और ओ, जो किसान है, ओ बोल रहे हैं, कि हम लोग इस समय कोई भी corn हम लोग को नहीं होगा, that night was a sorrowful one, और उस रात जो है, वह रात जो है, बिल्कूल हम लोग के लिए बहुत दुख था, हम लोग के लिए बोले तो, आपको क्या होगा, ओ किसान के लिए बहुत ही, sorrow अब यहाँ पर कोई नहीं है, जो हमारी मदद कर सकता है, we all, we will all go hungry this year, हम लोग सभी क्या है, इस साल क्या करने जाएंगे, हम लोग समझेए मर जाएंगे, भूक से मर जाएंगे, अब यहाँ पर देखे, आपका ये, जो मैं part ये 1 पढ़ाया, उसके बाद मैं part 2 आपका, 2 प मैं बहुत जल्द जो है, part 2 ला रहा हूं, तब तक के लिए, दबाय, have a great day, मुझे पूरा उमीद है, कि आज मैं ये chapter पहला का सुरू किया हूं, first flight में, और मैं इसका part 2 बहुत जल्दी ला रहा हूं, ठीक है, अब वेट कीजिए, पूरा chapter को मैं पढ़ाऊंगा, आप tension नही लेंगे, okay मैं आपको question answer भी आपको discuss कर दूँगा, thank you very much, have a great day,